हिंदी साहित्य की वरिष्ठ लेखिका राजी सेठ जी की कहानी सुनिए इन दिनों। तो शुरू करते हैं कहानी इन दिनों। वे बूढ़े तो नहीं हुए थे, अकेले ज़रूर छूट गए थे। बेटे नौकरियों पर, बेटियां अपने घर, पत्नी के प्रति एक विरसता। शायद साथ रहते रहते चीज़ें नीरस और भोथरी हो जाती हैं। संभव है पत्नी को भी ऐसा लगता हो, पर मजाल है जाहिर होने दे या चूक जाए। ऐसी गजब की तैनाती, रोटी पानी दवा दारू कपड़ा लत्ता सार सेवा दुनियादारी सब उसकी रमते भाव से करती है। इस बहाने वो दूसरों के लिए कुछ करते होने का भरम तो पैदा कर लेती है, जबकि वो खुद ठूंठ के ठूंठ। बच्चे दिए बस और क्या किया, वे भी एक एक कर रफू चक्कर हो गए। अब चिंता एक ही है, घर भरा हुआ है चीज़ों से, उपहारों से, नेमतों से, अलमारियाँ ठसाठस, समझ ही नहीं आता कि इनका क्या करें। ये सब उनके होने से आगे चलने वाली चीज़ें हैं जिनका उनकी सोच की आखिरी सरहद से आगे कोई रिश्ता नहीं बनता। उल्टे उन पर पहरेदारी का भार पड़ता है। चीज़ों की बहुलता में दूसरों के लिए एक प्रलोभन है, एक बुलावा, पर बच्चों का अपना सोच है, भरपाई का अपना ढब। वे आते हैं, अकेले छूट गए माता पिता को उपहारों से पाट जाते हैं। और उपहार भी किस तरह के? अंदर से फर लगे जूते, लंबे कोट, मुलायम मोजे, मोटी बंडी, कमर तक खिंचते स्वेटर, पश्मीने के शॉल, नई तर्ज पर रपटने वाला रेजर ब्लेड। उन चीज़ों के चुनाव में बुढ़ापे की ज़रूरतों की ओर रपटती एक तरफदारी होती है। चीज़ें उसके जाने के बाद भी बिट बिट मुंह ताकती हैं। छुटका एयर इंडिया में काम करता है, उससे कहा था कुछ मत लाओ, तो बोला माँ बाप के लिए ना लाएं तो किसके लिए लाएं? उन्होंने देखा उस सुंदर से बैग पर से वो एयर इंडिया की कॉम्प्लीमेंट्री चिट खुरच रहा है। बड़े से कहना चाहा कि अच्छा तो ये है कि आकर घर समेट ले, वे लोग भी उसके पास आकर रहने लगें। इससे पहले कि दूसरे लूटपाट लें, घर नाम के इस हाट बाजार को खुद ही उठा लें, निवृत्त महसूस करें। किसी दिन अचानक आंखें बंद हो गईं तो सोच ही नहीं पाते क्या हश्र होगा। उन लोगों के पहुंचने से पहले लूटपाट मच चुकी होगी। हालांकि ये अंदेशा पूरा है कि आंखें बंद होने से पहले ही किसी दुर्घटना का शिकार हो जाएं। ऐसा कभी भी हो सकता है कि कोई दिन दहाड़े घर में घुस आए और गर्दन पर तेज़ छुरी चला दे, या कि सिर पर सलाखों से वार करे, या कि पत्नी की साड़ी को ही फंदा बनाकर उससे गर्दन कस दे। माहौल ही कुछ ऐसा है। इससे तो अच्छा है कि जिसके हिस्से का है उनके जीते जी उसके पास सुरक्षित पहुंच जाए। समाजवादी लीडर बना दामाद कहेगा, जिसके हिस्से का है वो खुद ही ले जाएगा, आपको मेरा मतलब है किसी को इनायत करने की ज़रूरत ही नहीं।
ये सब रेशों में उलझी हुई बातें हैं। मन में हरदम टप टप टपका करती हैं, बाहर से दिखाई नहीं देती हैं। इस तरह इतनी ढेर सी चीज़ों के बीच अकेला छूट जाने का डर अजीब रंगत का है, दिखाई तक नहीं देता, क्योंकि डर की कोई शक्ल तो होती नहीं। आज की सुबह उनके लिए इसी दुस्वप्न के विस्तार की तरह उगी। जो कुछ अंदर था उसके इतना चटक होकर बाहर दिखाई देने लगने से वे थरथरा गए। सामने सुबह का अखबार था। फिर से वृद्ध दंपति पर हमला। इस सप्ताह में तीसरा हादसा है। वही वसंत कुंज, वही दोपहर, वैसा ही हादसा। फैसला मृत्यु है। फर्क इतना ही है कि कहीं लोहे की छड़, कहीं रस्सी का फंदा, कहीं छुरे का वार। पर क्यों? वृद्धों को ही क्यों? पूछे कोई कि उनकी टेट में क्या मिलने वाला है? अपने को ही लगा गलत सोच रहे हैं। चोर जानते हैं इन्हीं की टेट से सब कुछ मिलने वाला है। वही अपने पुख्ता पुराने किलों पर गढ़ देवताओं की तरह विराजमान हैं। जानते हैं कि उनके बच्चे प्रतीक्षा कर सकते हैं, चोर नहीं कर सकते। चोरों को असली डर तो बच्चों का ही है, जो वारिस बनकर हर चीज़ पर कब्जा कर लेने वाले हैं। सो पहले से ही दूरंदेशी क्यों ना बरती जाए? चौकी पर कब्जा क्यों ना कर लिया जाए? अखबार के मुखपृष्ठ पर इतनी सफाई से छपी मृत दंपति की फ़ोटो उन्होंने ध्यान से देखी। इतना देखने के लिए उन्हें कमरे की रोशनी कम सी लगी तो अपने को खिड़की की उजास तक खींच लाए। फोटो में पुरुष का एक हाथ पलंग से लटका दिख रहा था। चेहरा कुचला हुआ, कान के पास फैला एक काला थक्का, दूरी पर पड़ी एक चप्पल, गुड़ी मुड़ी सी चादर, लुढ़का हुआ टेबल लैंप और अस्त व्यस्त खुली दराजें। स्त्री का शव देखकर वे कांप गए। पलंग के पाए के पास वो जमीन पर पड़ी दिख रही थी। कमर के नीचे दरी की एक मोटी सलवट, चेहरा ओझल, तकिए की तार तार रुई, पास में लोहे की छड़। स्त्री की दोनों टांगें लावारिस सी दूर दूर, कपड़ा जांघों के ऊपर तक उघड़ा हुआ। छटपटा गए। ऐसा कैसे करें कि चारों खाने चित पड़ी इस उघड़ी हुई औरत को करवट दिला दें या ढक दें? गली गली द्वार द्वार ये अखबार बढ़ता है और टाइम्स का सर्कुलेशन भी तीन चार लाख से ऊपर सुना है। पत्नी के आने की आहट सुनी तो अखबार मोड़कर चट टेबल के नीचे सरका दिया। पत्नी हाथ में मटर की डलिया लिए चलती चली आ रही थी। हुआ कि नहीं तुम्हारा पतरा पूरा? वैसी ही हंसती हुई आंखें और मस्त मौला चाल। वे चिढ़ गए। हाथ अखबार तक पहुंचने को हुआ। मन में ये कि उठाएं और इन फड़फड़ाते पन्नों को इस बेशऊर औरत के मुंह पर दे मारें, ऐसी फक्कड़ मस्ती को चीथ दें। कुछ होश ही नहीं कि कैसा जमाना चल रहा है। वो यदि ये पत्रा न पढ़ें तो जान ही न पाएं कि अपना बचाव कैसे करना है।
अब तक तो वो पलंग के किनारे बैठकर मटर की फलियां छीलने लग गई थी। छील कर रख देती हूँ, जब खाओगे तो गरम गरम छौंक दूंगी। तुम क्यों छौंकती हो, देवा छौंक देगा। देवा देखते नहीं कितनी मिर्चें झोंकता है। सच पूछो तो वो अपना स्वाद पहले देखता है, ना कि हम लोगों का। वे सुनते रहे, अपने पर ओढ़े शॉल के तंतु अंगूठे और उंगली के बीच दबाकर नोचते रहे। फिर अचानक ही बोले, सुनो, तुम्हें कभी देवा पर शक नहीं होता? क्यों? वो हड़बड़ा गई। क्या कुछ गलत करते देखा है तुमने उसे? नहीं, वैसे ही पूछा। आजकल किसी का क्या ठिकाना, कब किसकी नीयत बदल जाए। हाँ, कहते हैं ना कि दूध और बुद्ध फटते देर नहीं लगती। पत्नी ने सयाना सा जुमला भेजा। पर वैसे सोचो, यहाँ ले जाने को रखा ही क्या है? क्यों, क्या जान नहीं रखी? वे तीखे हो आए। अब जान का भी क्या है, नदी किनारे रुखड़ा अज डिग्गा कि कल। पत्नी की ये वीतरागी सहजता उन्हें अंदर से क्षुब्ध कर गई। यह है कि किस दुनिया की मूर्ख, पता ही नहीं बाहर क्या कुछ हो रहा है। सोचती होगी उसे क्या, सिर पर बैठा है पहरेदार, एक अदद मरकटवा मर्द, उसे काहे का डर। मजाल है रोया तक कांपता हो इस जीव का। वो अचानक ही उसका चेहरा ध्यान से देखने लगे। झुर्रियाँ नहीं थीं, पर झुर्रियों के आगमन की लकीरें त्वचा पर लिखी जा चुकी थीं। उसके हाथ फलियां खोज रहे थे और होंठों के बीच एक मुस्कान खुलने को तत्पर हो रही थी। मटर के कुछ नरम दाने उसकी मुट्ठी में आ गए थे और चेहरा खिल आया था। देखा ना, मनु यहाँ होता तो सारे दाने चट कर जाता। ये भी कोई हंसने वाली बात है जिस पर तुम हंस रही हो घंटा भर से? ओ वो वो तो कोई दूसरी बात थी। मनु की बात पर याद आ रहा था कि अपना मनोज मनु को कैसे चिढ़ाता है कि मेरी माँ के बाल चांदी के हैं, तुम्हारी माँ के काले धुत, और वो चिढ़ भी जाता है। देखा नहीं था उस दिन? बात की धार उन्होंने तेजी से चीरी। बस यहाँ बैठी बैठी निहाल हुआ करो। अरे माँ बाप का इतना ही दर्द है तो ले जाए ना अपने पास, यहाँ डाल रखा है चोरों हत्यारों के बीच। अब की बच्चों की माँ ने गर्दन उठाकर उन्हें सच में घूर कर देखा। अरे तुम तो सच में गुस्सा हो रहे हो, पर पता तो लगे किस बात का गुस्सा। बच्चे अपने काम धाम पर जाएंगे या अपने घुटनों से लगकर बैठे रहेंगे? हमने क्या अपने वक्तों में अपनी तरह नहीं भोगा? हम कौन सा अपने माँ बाप को उठाकर ले आए थे अपने पास? वे संभल गए। बहते पानी की तरह बात कहाँ से कहाँ जा रही है। उनके गुस्से का अर्थ भी नहीं समझा जा रहा। पुरानी बातें छोड़ो, वो जमाने और थे। ऐसी खतरनाक बातें तब नहीं होती थीं। कैसी खतरनाक बातें? अरे तुम्हें क्या पता अखबारों में क्या क्या कुछ निकलता है। पर हमारी कौन सी किसी से दुश्मनी है? मान लो नहीं है दुश्मनी, कोई ज़रूरी भी नहीं दुश्मनी। भूखे हो गए हैं लोग चारों तरफ एकदम हवसाए हुए।
वो ऐसे बैठी नहीं जैसे किसी दूसरी दुनिया में बैठी हूँ। ये खूब रही इनके लिए, हरदम छाता पकड़े खड़े रहो। साथ रहेंगी, साथ खाएंगी, साथ सोएंगी, पर चिंता की थाली से एक कौर तक काटने को तैयार नहीं। सच कहते हैं कि औरतों की अकल होती ही नहीं। एकाएक उठ खड़े हुए। यहाँ कुढ़ते हुए बैठे रहने से तो अच्छा है टहल आया जाए। जब से निवृत्त हुए हैं, आसपास की दलदल कुछ ज़्यादा ही दिखाई देती है। कुर्ता उतारा, कमीज़ पहनी, कोट पहना, मफलर लपेटा, मोजे चढ़ाए, जूते बांधे, तैयार होते रहे और सोचते रहे। बाप दादा के ज़माने अच्छे थे, घर हरा भरा रहता था, साथ ही कुनबा नहीं कितने ही कुनबे साथ रहते थे। बहनें, बेटियां, दामाद, चचेरे मौसेरे भाई, चाचा ताऊ, नातिने, दोहते पोते, बचपन में ही विधवा हो चुकी बुआएं, नानियाँ, दादियाँ, नाते रिश्तेदार, कामदार। उस रिज्जक पर पलते और भी चार छः परिवार। हर वक्त भरा पूरा चहकता महकता आंगन। और तो और तलब किया नहीं कि दर्जी, नाई, बढ़ई, मोची, धोबी तुरंत के तुरंत हाजिर। फिर चीज़ें, एक से एक नायाब चीज़ें। बैठके में अभी भी पीले हो चुके चित्र टंगे हैं। चित्रों की सुनहरी फ्रेम पर ऐसी महीन नक्काशी, लंबी आरामदेह कुर्सियाँ, काबुल के कालीन, सुनहरी मूठ की छड़ियाँ, कामदार चोगे, कटावदार रकाबियाँ, पहियों वाले बक्से, चांदी की गुलाबदानियाँ, जरदोज़ी की कलगी, पक्के मीने की आरसी, शीशम की अलमारियाँ, सुनहरे अक्षरों वाली काली किताबें, खनखनाते बोलते रुपए, क्या क्या कुछ, कितना कितना कुछ। वैसा डर उनके बाप दादों को क्यों नहीं था? चीज़ें जुटाते जाते थे और कहते जाते थे, अगली पुश्तों को पता कैसे लगेगा कि उनके पहले का ज़माना कैसा था, घर दुआर रख रखाव कैसा था। दादा के जीवन दर्शन को निचोड़ने बैठे तो लगा कि वो सदा से कह रहे हैं, रखी रहने दो चीज़ें, उन पर छपने दो वक्त के पैरों के निशान, जमने दो धूल। नई नस्ल की हथेलियां इन्हें झाड़ पोंछ कर खुद ब खुद अपने अतीत का चेहरा देख लेंगी। ऐसा कर लेने पर वो कितना प्रफुल्लित होंगी, फैलेंगी, फूलेंगी। ये कर्तव्य क्या कम है कि कोई इस तरह उस ज़माने में दाखिल हो सके जिसमें वैसे कभी दाखिल नहीं हुआ जा सकता। ऐसा तो है नहीं कि जीने मरने बनने ढहने के नियम बाप दादा नहीं जानते होंगे। फिर भी कैसे इतना निर्दय बने रहे वे लोग। दुनिया का निज़ाम बदल जाने की कोई कातरता ही नहीं, अपनी इज्जत के साथ वक्त के निरंकुश खिलवाड़ का कोई डर ही नहीं। दरो दीवार तक अपना नाम छोड़कर जाना चाहते रहे हैं वे लोग। हवेलियों के मलबे से आज भी उस निर्भयता को छू लेना संभव है।
जबकि अपना ये हाल है कि मकान में जो छोटा सा आकाश का टुकड़ा है उस पर जंगला कसवा लेना चाहते हैं। गेट से शुरू होती बाहर की दीवार के साथ लंबी और ऊंची झाड़ियाँ उगवा चुके हैं। पिछवाड़े आंगन में चढ़ती बेल के नीचे नुकीली सलाखें और कांच के टुकड़े जड़वा चुके हैं। कोने में उसरता ऐसा फलदार पपीते का पेड़ परसों कटवा डाला। कौन जाने नुकीली सलाखों के बावजूद कोई इसके सहारे चढ़ता अंदर कूद जाए। कई दिनों से मन में घुमड़ रहा है कि छत पर नौकर के लिए एक छाजन छवा दें। देवा दिन में जहाँ भी रहे, रात को घर के बाहर सोया करे, किसी की नीयत का क्या ठिकाना। कुछ और सावधानियां भी दिमाग में हैं। गाड़ी में अलार्म, मीटर बॉक्स पर हैरिसन ताला, बगीची में स्टील की टोटी पर प्लास्टिक का लोचदार शिकंजा, जिसके बारे में वो कई दिन से अखबारों में पढ़ते आ रहे हैं। तीन बार बाहर से टोटी चुराई जा चुकी है। अब वे भीतर ही भीतर ये भी चाहते हैं कि लड़के बच्चे आएँ और उन्हें ले जाएं। उनकी जवानी के पहलू में दुबक कर वे चैन से जिएं। इस जोखिम भरे शहर के जबड़े में फंसे बैठे कौन जाने कब क्या हो जाए। पर कितनी अजीब बात, इसी हवा पानी में सांस लेते उनके बच्चे उनके डर को नहीं छू पा रहे हैं। वस्तुओं से उन्हें पाटते जा रहे हैं, जोखिम बढ़ाते जा रहे हैं, पर आने को नहीं कहते, जबकि उनके मकान में दिन रात भाएं भाएं करता एक डर सांस ले रहा है और अपने निजाम को फैलाता उनके सर पर हावी हो रहा है। काश जिस तरह से वो अपने पुरखों की निर्भयता को छू पा रहे हैं, उनके बच्चे भी उनके भय को छू पाते। बाहर निकले तो खुलापन खुशगवार लगा। अंदर बैठे बैठे मन उत्पाती हो जाता है, तंग दिल। हर आहट को संदेह से देखता है। सौ गज गए होंगे कि पड़ोसी खोसला मिल गए। मिलते ही वही बातें वसंत कुंज में लगातार होती हत्याओं की। जिस दिन जो कुछ अखबार की सुर्खियों में होता है चर्चा का विषय बना रहता है सबके बीच। खोसला कुछ और कहता इससे पहले उन्होंने अपनी बात दोहरा दी। मैंने तो पहले ही आपसे कहा था, सबके फ़ोन नंबरों की लिस्ट हर घर में रेडी रहनी चाहिए। टाइप करवा के पूरी कॉलोनी में बंटवा दीजिए। इमरजेंसी आन पड़े तो अंदर ही अंदर संपर्क हो सकना चाहिए। वो तो ठीक है, पर जो लूटने मारने आएगा वो क्या फ़ोन की इजाज़त देगा आपको? करने को एहतियात जो भी की जाए अच्छा ही है। और सुनाइए, शेखर कब आ रहा है? अभी तो नहीं, वो बुझ गए। खोसला ने ये तो किया ही, ये कहकर उनकी चिंता और बढ़ा दी कि अगले दो महीने वे लोग बाहर रहेंगे, नीदरलैंड भाई के पास। आजकल जाड़ों में वे चौंके। वो लोग भी तो सालों वहीं रहते हैं हर मौसम में। तो फिर आपका घर अनसेफ नहीं है क्या? आप लोग जो हैं, खोसला ने उन्हें आदर बख्शा।
हैं तो सही। उनकी आवाज़ एकदम मरियल जैसी हो गई। डरिए नहीं, मैंने इंटरनेशनल सिक्योरिटी स्क्वाड से एक आदमी एम्प्लॉय किया है, चौबीस घंटे यहीं रहेगा। इतना भारी भरकम नाम उन्हें किसी माफिया का नियंत्रण करने वाले तंत्र का लगा, पर चुप रहे। ऐसा कुछ कहने से अपनी ही मूर्खता जाहिर होती। वैसे रक्षक ही बेईमान हो जाएं तो कोई क्या कर सकता है, वो तो सबसे बड़ा भेदी होता है। ऐसे हादसे होते नहीं रहे। फिर मिलते हैं, कहकर खोसला ने पार्क के सिरे से अपनी राह ली। पार्क में टहलते रहे, पर टहलना ऐसे हुआ जैसे खुली हवा के उल्लास को अपने पैरों के नीचे रौंद रहे हों। घिरे घिरे से घर आए, नहाए। पत्नी ने मटर छौंके थे, सूजी की लपसी और मेथी के पराठे। और कोई समय होता तो खूब आनंदित होते, पर आज निर्भाव बने रहे। मन एक ही भंवर में गोल गोल घूम रहा है। सिर ओखली में दिए बैठे हैं, बैक सीट ड्राइवर की तरह, जो ट्रैफिक की रफ्तार से आतंकित तो होता है पर हथेलियां मलता पीछे बैठा रहता है। कहाँ तो अपने ही बच्चों से अपेक्षा पूरी नहीं होती, कहाँ हिंसा के तंत्र पर इतना बड़ा सवालिया निशान। पत्नी प्रसन्नचित्त थी, शायद मन भावन भोजन को लेकर प्रशंसा की आकांक्षा के कारण। ये प्रसन्नता उन्हें अप्रिय लगी। ये सदा पेट के माध्यम से मन में घुसने का जतन करती है। वक्त बेवक्त नहीं देखती, हर समय उछलती रहती है जैसे सतयुग में सांस ले रही हो। जब देखो तब पड़ोसन से गप्पों की शतरंज पसार कर बैठ जाएगी। ये भी होश नहीं रहता कि दरवाज़ा खुला पड़ा है। सब्जी वाले से भाव को भाव करती अड़ी खड़ी रहेगी। एक डिब्बा खाली हुआ नहीं कि कबाड़ी हाजिर चाहिए। जानना ही नहीं चाहती कि यही सब बहुरूपीय चोर हैं, छिपे हुए कातिल। कोई आवाज़ सुनी नहीं कि झमझम चूड़ियाँ नचाती पट खोल देगी। ये सब आ बैल मुझे मार वाली बातें हैं। सख्ती से बरस देना होगा, वो भी तब जब देवा सुनता ना हो। खाना खाकर उठते ही गाढ़ा सा आदेश उन्होंने भीतर से खींचा, सुनो, खाली होते जरा ऊपर आना, कुछ ज़रूरी काम है। क्यों, अभी बता दो, मुझे चौबीस नंबर में कीर्तन में जाना है। नहीं बता सकता, उन्होंने तर्जनी से देवा की ओर इशारा किया। टेबल से उठते उठते उन्होंने अखबार सावधानी से बगल में दबा लिया। दंपति की हत्या की फ़ोटो पत्नी को या देवा को नहीं दिखाना है, अलग अलग कारणों से। पत्नी डरेगी और देवा हरकत सीखेगा। पत्नी ने जिस अनमने भाव से उन्हें अच्छा कहा, उससे वो खूब क्षुब्ध हुए। ऐसी औरत है कि महत्व की बात को सदा केंद्र से विचलित करके देखेगी। देवा के बारे में पूरी ताकीद करनी होगी, गले की चेन भी उतरवा देनी होगी और वो बटुआ, जब देखो वो टाड़ पर मुंह बाए पड़ा रहता है। ऊपर पैसे लेने आने में इसके पैरों की मेहंदी छूटती है। अखबार देखेगी तो होश ठिकाने लग जाएंगे।
इसी घुमेर में घूमते हुए सोने के कमरे में आए। कमरे में दिखती हर चीज़ उन्हें खतरे का बुलावा जैसी लगी, खुल्लम खुल्ला लालच। और घर है कि इन्हीं सब चीज़ों से भरपूर। वे कब तक बच्चों की मलकियत को लेकर पहरेदारी में बैठे रहें? किस किस चीज़ को लॉकर की छोटी सी संदूकची में ठूंसें? लड़कों बच्चों से कह देंगे, जहाँ भी रहना हो रहें, जो करना हो करें, पर अपनी चीज़ों का जुगाड़ खुद करें। यहाँ संभालने को उनकी माँ ही बहुतेरी है। ऐसी अड़ियल औरत कि बुलाओ तो आने में घंटा लगा देती है, इमरजेंसी खाक समझेगी। पैरों पर कंबल डाला तो ध्यान आया कि घर में छह कंबल और हैं। छुटका देश विदेश से लाकर यहाँ पटक गया है, जबकि अभी भी उनका पुराना दुशाला उनसे ज़्यादा उम्र दराज निकलेगा। दो ट्रांजिस्टर, तीन कैमरे, चार घड़ियाँ, क्रिस्टल के फूलदान, चांदी के फोटो फ्रेम, एक से एक प्रलोभक चीज़ें। इन्हें देखते पहरेदारी का भाव ज़्यादा जागता है। कैसे समझाएं कि जब समय के ईमान को आग लगी हो तो कुछ भी बचना संभव नहीं। कहाँ तो पत्नी की प्रतीक्षा में थे, कहाँ लगा कि नीचे खटपट तक बंद हो गई है। देवा को तलब किया तो पता लगा कि महारानी साहिबा कीर्तन में जा चुकी हैं, साहब को बता देना कहकर गई हैं। तो फिर तुमने बताया? पैर दुखते थे, सुअर का बच्चा। आ ही रहा था। ऐसी अनपेक्षित प्रतिक्रिया से देवा सहम गया। उन्हें अब इस छोटे से कमरे में पंखों का फड़फड़ाना बंद करना होगा। हद होती है किसी बात की। कमरे में एक से एक विरल किताबें हैं जिन्हें इन दो वर्षों में उन्होंने बड़ी साध से जमा किया है। साध पढ़ने की थी या जमा करने की, ये अभी तैसा नहीं। शायद ही कभी ऐसा हुआ हो कि पुस्तक को शुरू से अंत तक पढ़ पाए हों। पुस्तक को हाथ में लेना, पन्नों को पलटना, छितराना, जहाँ तहाँ अटकना, पढ़ना और रख देना। अखबार तो पूरी की पूरी निपट जाती है, बाकी सब कुछ छिटका रहता है। अभी तो ठीक से पता भी नहीं कि किस विषय में उनकी अंदरूनी रुचि है। जब तक जीवन यापन की चक्की में रहे, अपने को माफ़ कर पाते रहे, लेकिन अब अब रुचि की असलियत के रूबरू होना पड़ता है, अपनी आंखों में तुलना पड़ता है। सो उम्र के तकाजे को सामने रखते विवेकानंद, परमहंस, रजनीश और कृष्णमूर्ति की किताबें जमा करते गए हैं। इससे आने वाले वर्षों की मन में एक समायोजित सी तस्वीर भी बनती है जो अपने को अच्छी लगती है। चाहे अक्षरों से रिश्ता उतना ही दुरूह बना रहता है। किताब हाथ में और मन देश विदेश भटका करता है। पढ़ने लिखने की भी एक आदत होती है। जिक्र चलने पर पिछली बार गोपाल दास ने कहा था, तो फिर यात्रा पर क्यों नहीं निकलते? अब यात्रा पर खाक निकलें? घर को क्या सिर पर उठा कर ले जाएं?
इधर उन्होंने एक तरकीब निकाली है, नोट्स लेने शुरू किए हैं। पुस्तक में जहाँ मन और मंशा अटकती है, उसी पाठ को नोटबुक में लिखने लगते हैं। लिखने लगने से पढ़ने और समझने में एक तारतम्य सा बनने लगता है। अक्षरों से अर्थ उभरने लगते हैं तो मन संलग्न होने लगता है। टेबल पर बैठे तो पहले बड़के को पत्र लिखने का विचार किया। कई दिन से टाल रहे हैं। उसने बच्चे के दाखिले के लिए जन्म के सर्टिफिकेट की कई प्रतियां मंगाई थीं और इंश्योरेंस पॉलिसी के स्थानांतरण की कुछ सूचनाएं भी। एक व्यवहारिक सा पत्र सोचा था बैठेंगे तो झट लिख देंगे। लिखने बैठे तो कुछ और ही लिखने लगे। माहौल का चिट्ठा, कहाँ क्या हो रहा है, कैसी असुरक्षा आतंक है। लिखा ऐसे जैसे कि वो किसी दूसरे देश में रहता हो और समाचार पत्रों का कोई देशव्यापी सिलसिला मौजूद न रहा हो। पलट कर पत्र पढ़ा तो लगा उसमें एक याचक सा डर थरथरा रहा है, पर जो है सो है। फिलहाल तो यही कुछ उनके पास है, अब बच्चों पर है, समझें न समझें। लगा लिखकर सुबह से सुलगता मन कुछ शांत हुआ है। एक निर्भाव जैसी शांति या कि रिक्ति, कुछ कह नहीं सकते। रिक्ति में सरक जाने से बचने के लिए ही उन्होंने अपने सामने रखी पुस्तक खींची। प्रश्न जो खुला तो सिर झंझना गया। हम सब भयभीत और डरे हुए लोग हैं। जीवन को जो रूप हम देते हैं, मृत्यु के भय के कारण देते हैं। जबकि मृत्यु से ना हम मुक्त हो सकते हैं, ना उसे जीत सकते हैं। तब तक हम मृत्यु से भागते रहेंगे, डरते रहेंगे, हारते रहेंगे। जिस दिन निडर होकर खड़े हो जाएंगे वो विदा हो जाएगी, आप रह जाएंगे। पता ही नहीं कि मंत्र हमें ढूंढते हैं या हम मंत्रों को ढूंढने निकले होते हैं सदियों से। दलदल का लंबा दरिया पार करते, काली अंधेरी सुरंग के अंत में एक आलोक वृत्त मुंह बाए खड़ा होता है, चिर प्रतीक्षित, चिर प्रकाशित, पर हमें नहीं, हमारी तलाश को उसका ठीक पता होता है। उन्होंने तो ये भी नहीं देखा कि पुस्तक किसकी लिखी हुई है। पुरानी तरकीब से काम लिया, नोटबुक खींची और लिखने को प्रस्तुत हुए। लिखा, एक बार, दो बार, तीन बार, पर यह तो नोटबुक है, कितनी बार लिखते। पैड पर लिखना शुरू किया। हर नए पृष्ठ पर एक बार फिर वही इबारत, दो बार, तीन बार, दस बार, बारंबार। जितनी बार दोहराया, अर्थ से रिश्ता उतना ही प्रगाढ़ हुआ, आत्मसात किया। लिखते सोचते रहे, इतनी बार लिखा जा रहा है तो भी क्या। लिफाफे में भरकर टिकट लगाकर इस इबारत को वो हर मित्र, परिचित और पड़ोसी के नाम रवाना कर देंगे। हर किसी को कभी ना कभी तो जानना ही पड़ेगा कि ये बात जीवन यापन की सबसे सर्वोपरि बात है। मान लो समय को बदला नहीं जा सकता, पर मन को तो निर्भय किया जा सकता है, अपने तप से, अपनी ताकत से। ताकत होती है, चाहती है तो समय को भी बदल लेती है। किन्हीं चीज़ों को जान लेने से कहीं दूसरी चीज़ों की बाबत रोशनी मिलने लगती है।
आगे लिखते चले जाने को उनके मन में कितना कुछ और उमड़ने लगा अनायास। तो उन्होंने घबरा कर कलम रख दी। वो क्या कोई संत महात्मा हैं? अभी आप सुन रहे थे राजी सेठ जी की लिखी हुई एक छोटी सी कहानी इन दिनों। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। कल मिलेंगे फिर किसी नई कहानी के साथ। आपका समय शुभ हो।